हेलो एवरीवन, मैं आपके साथ मनोज वर्मा और इस वीडियो के अंदर मैं आपको NextLevelBot की हेल्प से ऑटो स्ट्राइक प्राइस पे Automation Trading कैसे करें ये बताऊंगा। तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको जो बताने वाला हूँ वो आपको मैं ये एज्यूम करके चल रहा हूँ कि आप NextLevelBot पहले से यूज़ कर रहे हैं और उसके बेस पे बताने वाला हूँ। अगर आप फर्स्ट टाइम इस वीडियो को देख रहे हैं तो आपको पीछे की कौन वीडियो देखनी पड़ेगी कि ऑटोमेशन NextLevelBot कैसे यूज़ करा जाता है, जब ये कॉन्सेप्ट आपको समझ आएगा। तो अभी के लिए हम NextLevelBot की ऑफिशियल वेबसाइट पे पहुंच गए। सबसे पहले आपको लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद आपको यहाँ पर आपका यूज़र नेम शो होगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो आपको आपका डैशबोर्ड दिखेगा, जिस तरीके से मेरा डैशबोर्ड दिख रहा है। जो मैं आपको आज डेमो दिखाने वाला हूँ ये आपको zerodha पे दिखाने वाला हूँ। आप इस ऑटो स्ट्राइक प्राइस को zerodha, Upstox, Fyers and Samco इन चारों ब्रोकर के साथ कर सकते हैं। Alice blue पे आप नहीं कर सकते क्योंकि Alice blue सिंबल प्रोवाइड नहीं करता, इंस्ट्रूमेंट टोकन प्रोवाइड करता है। तो ये चीज़ तो क्लियर हो गई। अब चलते हैं हम बैंक निफ्टी के चार्ट पे। तो काफ़ी लोग हैं जो जानते नहीं होंगे ऑटो स्ट्राइक प्राइस क्या है और कैसे काम करती है, पर बॉट को यूज़ कर रहे हैं तो उनके लिए मैं बता रहा हूँ। ऑटो स्ट्राइक प्राइस में होगा क्या, एज ए एग्जाम्पल हमारे मैंने अभी बैंक निफ्टी इंडेक्स का चार्ट खोल रखा है और मैंने कोई भी इंडिकेटर लगा रखा है। एज एग्जांपल मैंने सुपर ट्रेंड लगा रखा है या कोई हॉरिजॉन्टल लाइन लगा रखी है। उसने अगर बाय का सिग्नल दिया और मैंने अलर्ट्स क्रिएट कर रखा है तो हम उस टाइम का जो एलटीपी होता है वो लेते हैं, एलटीपी को लेते हैं। जैसे अभी चल रहा है चौबीस हज़ार चार सौ पैंतालीस, तो इस टाइम का सिग्नल आया चौबीस हज़ार चार सौ पैंतालीस पे, तो हम एलटीपी लेंगे और इसका नियर बाय जो है, नियर बाय चौबीस हज़ार पैंतालीस चार सौ पैंतालीस का नियर बाय होगा चौबीस हज़ार चार सौ, तो हम चौबीस हज़ार चार सौ की Call या पुट आप जो भी सिलेक्ट करोगे वो ऑटोमेटिक आपका बाय हो जाएगा मार्केट प्राइस पे। आप चाहते हो लिमिट ऑर्डर लगे तो आपका लिमिट ऑर्डर लग जाएगा। तो इस वीडियो के अंदर मैं दो ही चीज़ें बताने वाला हूँ, मार्केट ऑर्डर और limit order with regular. But आप कवर ऑर्डर भी लगा सकते हो, ब्रैकेट ऑर्डर भी लगा सकते हो अगर आपका ब्रोकर अलाउ करता है। और इसके ऊपर मैंने पहले भी वीडियो बनाई थी कि स्ट्राइक प्राइस कैसे यूज़ करें, तो ये इसका अपडेट पार्ट है, तो वो वीडियो भी आप ध्यान से देख लेना जिससे आपको आइडिया लग जाएगा। तो अभी के लिए हम क्या करेंगे, अभी के लिए हम जैसे ही डैशबोर्ड पे आए, यहाँ पर एक बीटा सेंटेक्स का पेज है जहाँ पर सारे ऑप्टिमाइज सेंटेक्स हैं। आपको इस पर राइट क्लिक करके ओपन टू न्यू टैब करना है जिससे आप अलग से सेंटेक्स बना सको। तो हम इस सेंटेक्स पेज पे पहुंच गए। अब यहाँ सभी ब्रोकर के नाम है कि आप किस चीज़ का सेंटेक्स बनाना चाहते हो। अभी मैं zerodha का बनाना चाहता हूँ तो zerodha पे क्लिक करूंगा। उसके बाद यहाँ पूछ रहा है कि आपसे किस टाइप का ऑर्डर लगाना चाहते हो, रेगुलर, कवर, ब्रैकेट वगैरह वगैरह, इन सब पे वीडियो बनी हुई है। तो आपको क्या करना है, अभी जो कॉन्सेप्ट चल रहा है हमारा ऑटो स्ट्राइक प्राइस चल रहा है, हम ऑटो स्ट्राइक प्राइस सेलेक्ट करेंगे।
उसके बाद ये पूछ रहा है आप कौन सा ऑर्डर लगाना चाहते हो ऑर्डर Auto-Strike Price में, तो आपको रेगुलर सेलेक्ट करना है। जो वीडियो है अभी मैं रेगुलर के बेस पे बना रहा हूँ, इसकी वीडियो मैं बाद में बनाऊंगा, तो रेगुलर सेलेक्ट करना है। अब यहाँ पर कॉन्सेप्ट आता है कि आप क्या करना चाहते हो, विथ क्लोज विदाउट क्लोज करना चाहते हो या विथ क्लोज करना चाहते हो। तो इसका मतलब ये है कि सेम स्ट्राइक प्राइस में अगर आपकी कोई Call है, पुट है, पहले से बाय या सेल है, उस पोजीशन को क्लोज करे और नई पोजीशन ऐड करे जो भी आपने डाली है। तो विद विथ क्लोज का मतलब ये है और विदाउट क्लोज का मतलब ये है कि आपकी जो आप पोजीशन डाल रहे हो वही डले। मैं दोनों पे आपको एक डेमो दिखाऊंगा, रेगुलर ऑर्डर पे ही वीडियो है। तो पहले हम विदाउट क्लोज सेलेक्ट कर लेते हैं। अब हमसे पूछ रहा है क्या करना चाहते हो, Call या पुट। मैं Call सेलेक्ट कर लेता हूँ। ये पूछ रहा है ट्रेडिंग सिंबल क्या है, तो सभी ब्रोकर का ट्रेडिंग सिंबल लेने का फॉर्मूला अलग है। मैं ये zerodha के अकॉर्डिंग बता रहा हूँ। अगर आपको औरों का जानना है, मैंने वीडियो बना रखी है फ्यूचर एंड ऑप्शन की, उन पे देख सकते हो ट्रेडिंग सिंबल कैसे लेते हैं। तो zerodha पे हम इधर जाएंगे और आपका पहले से ट्रेडिंग व्यू चार्ट आपके ब्रोकर में सेलेक्ट होना चाहिए। उसके बाद आप इस चार्ट पे क्लिक करोगे तो आपके सामने ट्रेडिंग व्यू का चार्ट ओपन हो जाएगा और यहाँ पर ये रहा सिंबल। मैं इस सिंबल को पूरा का पूरा कॉपी कर लेता हूँ अभी और इधर जाके पेस्ट कर देता हूँ Auto-Strike Price में। ये मैंने आपके सामने पेस्ट कर दिया। पर अभी इसके अंदर क्या है, 24,400 की Call ऐड है, मतलब स्ट्राइक प्राइस तो ऐड है, तो मैं इसे डिलीट मार दूंगा। मुझे खाली वो चीज चाहिए कि बैंक निफ्टी और कौन सी एक्सपायरी में मैं काम कर रहा हूँ, ये चीज सही होनी चाहिए, नहीं तो आपका ऑर्डर नहीं जाएगा। उसके बाद आपसे पूछ रहा है ये ऑर्डर किसके अंदर आता है, एनएफओ के अंदर आता है जैसे आप जानते हो। फिर ये पूछ रहा है आप क्या आप कितना बाय करना चाहते हो, तो काफी लोग यहाँ क्या करते हैं लॉट साइज डाल देते हैं वन टू, यहाँ नहीं डालना। बैंक निफ्टी में ट्वेंटी फाइव का लॉट होता है तो हम ट्वेंटी फाइव डालेंगे। अब आप इसे पूछ रहा है कि बाय करना चाहते हो सेल करना चाहते हो, मैं बाय करना चाहता हूँ। अब ये पूछ रहा है कि आप मार्केट ऑर्डर लगाना चाहते हो लिमिट ऑर्डर लगाना चाहते हो, मैं मार्केट ऑर्डर लगाना चाहता हूँ। ये पूछ रहा है कि किस टाइप का ऑर्डर लगाना चाहते हो, एम I S order लगाना चाहता हूँ। अगर आप डिलीवरी लेना चाहते हो तो नॉर्मल सेलेक्ट करोगे, सी एन सी इसके लिए नहीं होता। अब ये पूछ रहा नियर बाय, तो आपको पता होगा कि बैंक निफ्टी के अंदर जो नियर बाय होता है वो हंड्रेड का होता है, चार सौ, अ, मतलब चौबीस हजार चार सौ, चौबीस हजार पाँच सौ, चौबीस हजार तीन सौ, चौबीस हजार छह सौ, हंड्रेड का डिफरेंट लेके नियर बाय चलता है। तो मैं हंड्रेड इधर सेलेक्ट करूंगा कि भाई मेरा नियर बाय हंड्रेड होगा। उसके बाद ये पूछ रहा है कैलकुलेशन, इस चीज का आपको ध्यान रखना है। अगर मैं नियर बाय, जो भी मेरा नियर बाय आता है उसी पे बाय करना चाहता हूं तो मैं इसे जीरो डालूंगा, पर अभी मेरे पास इतना फंड नहीं है कि मैं नियर बाय बाय कर सकूं, क्योंकि अभी जो प्राइस चल रहा है वो चल रहा है चौबीस हजार तीन सौ समथिंग चल रहा है, चार सौ समथिंग चल रहा है बैंक निफ्टी का प्राइस, और इसकी Call पता नहीं कितने की होगी। फिर भी हम एक बार इसे लगा के देख लेते हैं। आपको जीरो डालना अगर आप नियर बाय लगाते हो, और अभी इसका कैलकुलेशन भी समझाऊंगा, पर अभी आपको कैलकुलेशन में जीरो डालना है और प्लस माइनस में कुछ भी सिलेक्ट कर सकते हो जब आप जीरो डाल रहे हो। जनरेट कोड, जैसे आप जनरेट कोड करोगे आपका सेंटेक्स बनके तैयार हो गया। आपको इसे कॉपी कर लेना है, अपने ट्रेडिंग व्यू के चार्ट पे जाना है और जो भी आप इंडिकेटर यूज कर रहे हो उसके अंदर इसे डाल देना है। और पीसी आप बंद भी कर सकते हो, वो आपकी मर्जी है। आप पीसी चालू रखना चाहते हो आप चालू रख सकते हो, पर डेली एपीआई कंपलसरी होती है जो मैंने पिछली वीडियो में बताया है। तो अभी के लिए हम कोई इंडिकेटर नहीं डालेंगे, क्योंकि इंडिकेटर डालेंगे तो सिग्नल बहुत लेट आएंगे, जिसकी वजह से वीडियो काफी लंबी बन जाएगी। तो हमें सिग्नल क्या चाहिए, जल्दी चाहिए, इसलिए हम एक हॉरिजॉन्टल लाइन ले लेते हैं और इस पे ऐड टू अलर्ट करते हैं, जिससे हम अलर्ट लगा सकें और इस सेंटेक्स को डाल देते हैं। एक चीज नोटिस करना, मैंने पहले से यहाँ पर वेबहुक यूआरएल डाल रखा है। आपको अपने केस के अंदर यहाँ से ये इंडियन मार्केट का वेबहुक यूआरएल कॉपी करना पड़ेगा। जैसे इस पे क्लिक करोगे कॉपी हो जाएगा और उसे पेस्ट करना पड़ेगा। तो मैंने ये डाल दिया और क्रिएट कर दिया। जैसे मैंने क्रिएट करा तो आप देखोगे मेरे अलर्ट्स पैनल में एक अलर्ट्स बन गया है और इसको मैंने अभी कोई नाम नहीं दिया। चाहता तो मैं इसे एडिट करके नाम दे देता हूँ आपके सामने, मैं दे देता हूँ बैंक निफ्टी। तो आप इसको एक रेफरेंस के लिए नाम दे सकते हो, ये लिखा हुआ आ गया बैंक निफ्टी, जिससे आप पहचान सको। तो अभी हमने कॉल बाय करने का वो करा है। तो अभी आप यहाँ देखोगे मेरी ऑर्डर बुक में जाओगे तो मेरा कोई भी ऑर्डर नहीं है। तो जैसे ये कैंडल इस लाइन से टच होगी मेरा ऑर्डर ऑटोमेटिक स्ट्राइक प्राइस लग जाएगा। अब मैं आपको बैंक निफ्टी के अकॉर्डिंग समझा देता हूँ नियर बाय कैसे काम कर रहा है। सपोज मानो इसका प्राइस चौबीस हजार तीन सौ इक्यावन होता तो इसका नियर बाय बनता 50 से ऊपर की रकम है या 50 है तो नियर बाय इसका 100 बनेगा। अगर 50 से मतलब 400 बनेगा। अगर 50 से नीचे आ, की रकम है मतलब 49 है, 48 है तो ये 300 बनेगा। तो इस तरीके से नियर बाय काम करता है। I hope आप समझ पा रहे होंगे। अभी के लिए मैं आपको एक डेमो दिखाता हूँ। कैंडल तो उतनी ऊपर जाने से रही, तो मैं क्या करता हूँ, मैं इसे जानबूझ के कैंडल के फ्रंट पे लग देता हूँ जिससे मेरा अलर्ट ट्रिगर हो जाए। तो ये अलर्ट ट्रिगर हुआ और हम इधर जाएंगे तो मेरा ऑर्डर लग भी गया। अगर आप पोजीशन में देखोगे तो मेरा ऑर्डर लग गया और मेरे को लग रहा था ये ऑर्डर नहीं लगेगा, फंड कम पड़ेगा, बट ऑर्डर लग गया जिसके अंदर मुझे प्रॉफिट एंड लॉस हो रहा है। तो अभी देखो इनने क्या करा, तेईस हजार चौबीस हजार चार सौ की कॉल ली, क्योंकि जो नियर बाय था वो 50 से ऊपर था। 50 से ऊपर मतलब समझ लो साढ़े चौबीस हजार तीन सौ पचास या 50 से ऊपर होगा तो ये नियर बाय चार सौ लेगा, एज एग्जाम्पल बता रहा हूँ। तो मेरा ये ऑर्डर लग गया। और कॉल क्यों लगाया, क्योंकि मैंने पहले ही कॉल सेलेक्ट करा था। तो इस तरीके से आपका ऑर्डर लग जाएगा। अभी के लिए क्या करता हूं, मैं इसे मैनुअली क्लोज कर देता हूं। अभी बाद में आपको एक चीज दिखाऊंगा, मैनुअली करेंगे या इसे वैसे करते छोड़ते हैं। अभी हम इसे छोड़ देते हैं। अब हम एक चीज और करते हैं कि हम चाहते हैं, ये तो मैंने with without with without close दिखाया था, बट सपोज मानो आपके पास पहले से ये पोजीशन है। अब क्या होगा, मे, मेरे केस में मेरे पास फंड नहीं है दूसरी पोजीशन को लेने के लिए।
तो ऐसे में क्या होगा कि मेरी ये पोजीशन तो क्लोज हो जाएगी और नई पोजीशन डल नहीं पाएगी, पर आपके पास आपका अगर फंड है तो आपकी ये पोजीशन ऑटोमेटिक क्लोज होगी और कोई पोजीशन नहीं क्लोज होगी, खाली बैंक निफ्टी ही क्लोज होगा और नई पोजीशन डल जाएगी। मैं आपको एक डेमो दिखाता हूँ। मैं इधर गया, इसे क्लोज करा, दोबारा से हम स्ट्राइक प्राइस पे क्लिक करेंगे, ऑटो स्ट्राइक पे क्लिक करा, रेगुलर क्लिक करा। अब विथ क्लोज लेंगे कि भाई हमारी पुरानी पोजीशन क्लोज हो, नई पोजीशन डले। अभी के लिए हम पीए ले लेते हैं, पी ले लेते हैं पुट। और सिंबल जो हमारा क्या था, सिंबल हमारा कुछ ये था जो हम भूल गए, कॉपी दोबारा से करके लेके आ जाते हैं, एक मिनट लगेगा। तो हम इधर गए, अभी हमें प्रॉफिट एंड लॉस से मतलब नहीं है कि क्या लॉस हो रहा है क्या प्रॉफिट हो रहा है, बस मैं आपको डेमो दिखा रहा हूँ, इस चीज का आपको ध्यान रखना। तो मैं सिंबल डाल देता हूँ और इसमें से स्ट्राइक प्राइस को हटा देता हूँ, 24,400 की Call को हटा दिया और मैंने ये एनएफओ ले लिया। बस मतलब यहाँ स्ट्राइक प्राइस है कि मेरे को कौन सी स्ट्राइक प्राइस में कौन सा सिंबल है। क्वांटिटी 25 है और बाय करना है, मार्केट में बाय करना है, एमएसआई ऑर्डर है, नियर बाय 100 है। अभी भी जीरो डालेंगे हम एज अ डेमो के लिए, प्लस माइनस कुछ भी कर सकते हो। जीरो का मतलब है कि सेम स्ट्राइक प्राइस, अगर मैं इधर 100 डाल दूंगा और मेरा नियर बाय 24,400 बनाए तो ये 100 प्लस करके 24,500 पे मेरी बिड लगा देगा, मतलब मार्केट में बाय कर लेगा। इस चीज का ध्यान रखना है। अगर प्लस करूंगा और माइनस करूंगा तो 24,300 पे लगा देगा। तो ये आप यहाँ वो वैल्यू डाल के इसे आगे पीछे भी कर सकते हो जो इन द मनी या आउट द मनी लेना चाहते हैं, इस तरीके की चीजें को यूज कर सकते हैं। अभी मैं जनरेट कर देता हूँ, ये मेरा सेंटेक्स जनरेट हो गया आपके सामने। अब मैं इधर आया और इधर आने के बाद मैं एक और हॉरिजॉन्टल लाइन क्रिएट करता हूँ। जब भी मैं हॉरिजॉन्टल लाइन क्रिएट कर रहा हूँ मेरा वेबहुक यूआरएल पहले से डला हुआ आ रहा है, क्योंकि जो लास्ट यूआरएल हम डालते हैं वो आता है। मैंने इस सेंटेक्स को पेस्ट करा और यहाँ लिख दिया मैंने पी, एज अ रेफरेंस के लिए लिखा है, जिससे अलर्ट्स के अंदर ये शो हो पी, और क्रिएट कर दिया। अब क्रिएट करने के बाद यहाँ देखिए एक अलर्ट्स बन गया पी इसके नाम से, और जिसके जिसका स्टेटस एक्टिवेट दिखा रहा है, एक्टिव दिखा रहा है। अब इस केस में क्या होगा कि मेरी ये जो पोजीशन है, पोजीशन में चलते हैं, मेरी ये पोजीशन क्लोज होगी ऑटोमेटिक और नई पोजीशन डल जाएगी मेरी पुट की। और पुट की जैसे ही पोजीशन डलेगी, पर मेरे पास फंड नहीं है, तो इस केस में मेरी क्या होगी कि मेरी पोजीशन क्लोज क्लोज होगी पर नई पुट की डलेगी नहीं, पर रिजेक्ट आपको दिख जाएगा। रिजेक्ट देखने के लिए आप यहाँ देख सकते हो कोई ऑर्डर नहीं है। तो मेरे केस में मेरे पास एक लिमिटेशन है कि मेरे पास फंड नहीं है, पर आपके केस में ऐसा नहीं होगा। मैं इसे जानबूझ के ट्रिगर करा रहा हूं, आप इस चीज के लिए इंडिकेटर का भी यूज कर सकते हो। तो अभी प्राइस क्या चल रहा है, 424 चल रहा है, तो इसका नियर बाई भी 400 ही उठेगा, क्योंकि ये चार सौ तेईस चौबीस है, ये ट्रिगर हुआ। और यहाँ देखिए मेरा ये ऑर्डर कंप्लीट भी हो गया, मतलब मेरे पास फंड था, तो आप देखोगे मेरी वो पोजीशन क्लोज हुई और मेरी पुट डल गई। तो इस तरीके से विथ क्लोज काम करता है और विदाउट क्लोज भी मैंने आपको दिखा दिया। आई होप आप अंडरस्टैंड, आपको समझ आ रहा होगा।
कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। अभी के लिए मैं इस पोजीशन को काटता हूँ और एग्जिट कर दिया मैंने मैनुअली। और अब मैं आपको एक चीज दिखाऊंगा, ये मैंने डाला था मार्केट ऑर्डर, जिसके अंदर आपने देखा मार्केट ऑर्डर कैसे डल रहा है। पर कई लोग होते हैं उन्हें मार्केट में बाय नहीं करना, उन्हें लिमिट में बाय करना है। ठीक है जी, इस केस में आपको क्या करना है, आपको इसे क्लोज कर देना है, स्ट्राइक प्राइस पे आना है। ये पहले से मैं सिंबल कॉपी कर लेता हूँ, ये चलो फिर से दिखा दूंगा मैं आपको। Auto strike price पे क्लिक करना है, रेगुलर लेना है। अब आपसे पूछ रहा है विथ क्लोज या विदाउट क्लोज। अब लिमिट ऑर्डर के अंदर क्या होता है कि आपकी पोजीशन तो एक बिड लगी हुई है, तो बिड लगी हुई पोजीशन थोड़ी है, वो तो एक कैंसिल ऑर्डर है। तो ऐसे में उसे कैंसिल नहीं करेगा, जो आपकी पोजीशन है उसी को क्लोज करेगा। तो हम इसमें विथ विदाउट क्लोज लेते हैं, विथ क्लोज का इसके अंदर कोई मतलब ही नहीं बनता। पर आपके पास जो आईक्यू लेवल है आप इसको अपने हिसाब से मॉडिफाई कर लेना, सबका माइंड अलग होता है, सबका काम करने का तरीका अलग होता है। तो अभी के लिए हम Call ले लेते हैं। Call लेने के बाद हम यहाँ जाते हैं, सिंबल का नाम डालते हैं। सिंबल का नाम बार बार मैं कॉपी करके इसलिए लेके आ रहा हूँ क्योंकि मैं आपको दिखा सकूँ। काफ़ी लोग है ना इस चीज़ में पजल हो जाते हैं। तो मैंने ये कॉपी करा और मैं इधर गया, इधर जाने के बाद मैंने ये सिंबल डाला। सिंबल में से मैंने बस स्ट्राइक प्राइस को रिमूव कर दिया क्योंकि ये मेरे किसी काम का नहीं है। तो स्ट्राइक प्राइस क्या है, 24,400 Call, हमें इसे लेना ही नहीं। बस हमने बैंक निफ्टी और एक्सपायरी डाल दिया, एनएफओ सेलेक्ट करा, क्वांटिटी वही 25 लेंगे, ज़्यादा नहीं करेंगे। बाय करेंगे क्योंकि सेल करने के लिए तो हमारे पास राइटिंग के लिए इतना फंड ही नहीं है। लिमिट ऑर्डर करेंगे। अब लिमिट ऑर्डर के अंदर क्या होता है मैं आपको बताऊं, हम उस टाइम का एलटीपी गेट करते हैं। सपोज मानो आपका नियर बाय आया 24,400 की Call और उसका एलटीपी चल रहा है दो सौ रुपये, तो दो सौ रुपये चल रहा है और उसमें से हम यहाँ जो आप वैल्यू डालोगे, बाई साइड से बता रहा हूँ, हम उस वैल्यू को माइनस करेंगे। अगर सेल साइड से डालोगे तो उस वैल्यू को हम प्लस करते हैं, पर पता नहीं इसके अंदर क्या करते हैं। हाँ, इसमें भी माइनस ही होगा क्योंकि दोनों साइड से बाई होता है। जो भी है, बस आपको जो वैल्यू डालनी है उससे आपका नीचे बिड लग जाएगी। एज ए एग्जाम्पल के लिए मैं यहाँ पर पच्चीस रुपये डाल देता हूँ कि भाई जो मेरी बिड है एलटीपी से पच्चीस रुपये नीचे लगे, और एमआईएस ऑर्डर कर देता हूँ, नियर बाय हंड्रेड कर देता हूँ। अब इसके अंदर भी Call के अंदर आप है ना ऊपर नीचे कर सकते हो, मैं अभी आपको दिखाऊंगा। अभी के लिए मैं जीरो डाल रहा हूँ और इसे जब जीरो डालेंगे प्लस माइनस कुछ भी कर दो, डजेंट मैटर। जनरेट कोड करा, कॉपी करा, ट्रेडिंग व्यू पे आए और यहाँ आने के बाद हम एक और लाइन ले लेते हैं। मैं अलग अलग लाइनें इसलिए ले रहा हूँ कि काफी लोग बोलते हैं सर कि आप एक ही लाइन से क्यों काम करते हो, मतलब अलग अलग क्वेश्चन होते हैं। और इसको नाम दे देते हैं लिमिट। आप एज अ रेफरेंस इसको शाहरुख खान, सलमान खान कुछ भी नाम दे सकते हो अपने ध्यान रखने के लिए। मैंने लिमिट दे दिया तो मुझे पता है लिमिट का अलर्ट मेरा इसके अंदर है, अगर मुझे एडिट करना है तो मैं इसे ओपन करूंगा, इसलिए हम इस चीज को दे रहे हैं। तो अभी आप देखोगे, अब मैं ऑर्डर बुक में जाता हूँ तो ऑर्डर बुक के अंदर मेरे चार ऑर्डर हो गए हैं। चार ऑर्डर आपको पता है, पहले हमने बाय करा था Call, फिर उसको सेल करा और नई पोजीशन लगाई थी पुट की, और फिर हमने उसे मैनुअली सेल सेल करा।
अब हम पोजीशन में जाते हैं तो पोजीशन में मेरा कोई ऑर्डर नहीं है और लिमिट ऑर्डर कभी भी पोजीशन में शो नहीं होता, वो लिमिट में शो, ऑर्डर बुक में शो होता है। तो ऑर्डर बुक ये रही। तो अभी के लिए मैं एक ऑर्डर आपको लगा के दिखा रहा हूँ जिसके अंदर हमने पच्चीस रुपए नीचे लिया। अभी इसका प्राइस देखिए, इसका प्राइस चल रहा है तीन सौ, जो करंट इंडेक्स का प्राइस चल रहा है तीन सौ समथिंग रुपीज चल रहा है, नाइन्टी फाइव रुपीज चल रहा है। तो इसका स्ट्राइक प्राइस क्या आएगा आपको भी पता है, चौबीस हजार चार सौ आएगा। तो हम इसे क्लिक करते हैं और जैसे ही क्लिक करा अलर्ट्स ट्रिगर होगा तो यहाँ अलर्ट्स आपको शो होगा, ये अलर्ट्स आया और इधर जाएंगे तो ये ऑर्डर लग गया। अब ये ऑर्डर कहाँ लगा आप देखिए, जो एलटीपी था उससे पच्चीस रुपए इनने माइनस करके हमारा ऑर्डर लगा दिया, ऑटोमेटिक इनने ऑर्डर लगा दिया हमारा इधर। पर ये पोजीशन में शो नहीं होगा क्योंकि ये लिमिट ऑर्डर है। तो I hope आप समझ रहे होंगे कि ऑर्डर कैसे लगा। अब एक चीज और समझा दूं, मैं इसे कैंसिल करता हूं, मैनुअली कैंसिल कर रहा हूं आपके लिए। और मैं आपको एक चीज समझाऊं, जब हमने ऑर्डर बनाया था तो हमने यहाँ जीरो लिया था जिससे नियर बाय को बाय कर रहा है। पर सपोज मानो मेरा दिल कर रहा है जब भी मेरा सिग्नल आए उससे मेरी Call सौ रुपए माइनस में लगे, ठीक है जी, जो भी स्ट्राइक प्राइस आता है दो सौ माइनस कर देता हूं आपके लिए, दो सौ रुपए माइनस स्ट्राइक प्राइस ले, तो इधर माइनस सेलेक्ट करूंगा, जनरेट कोड करूंगा। अब इस केस में क्या होगा ये देख लीजिए। ये चीज मैंने मार्केट में नहीं दिखाई क्योंकि उसके अंदर मैं ये चीजें दिखाता तो ज्यादा लॉस या ज्यादा प्रॉफिट हो जाता और मेरे को और भी टेस्टिंग करनी है, तो इसलिए मैं आपको लिमिट में दिखा रहा हूं। तो मैंने ये कोड डाला। अब इस केस में क्या होगा कि अभी जो नियर बाय आएगा आपको पता है चौबीस हजार चार सौ आठ चल रहा है, तो इसका नियर बाय क्या बनेगा, चार सौ बनेगा। और चार सौ में से दो सौ माइनस करेंगे तो क्या बनेगा, तो चार सौ में से दो सौ माइनस करेंगे तो I think बनेगा हमारा चौबीस हजार दो सौ। तो चौबीस हजार दो सौ पे हमारी बिड लगेगी अगर उसका प्राइस सही है। तो अब देखते हैं, इधर डाला हमने और इधर गए तो इधर देखिए चौबीस हजार जितनी में मैंने टैब खोली उतनी में मेरा ऑर्डर लग गया और ऑर्डर लगा है चौबीस हजार दो सौ पे, क्योंकि नियर बाई से हमने दो सौ रुपए माइनस कर दिए। पर एक चीज का आपको ध्यान रखना है, लिमिट ऑर्डर के साथ दिखा रहा हूं, कई लोग क्या करेंगे मेरे को पता है, वो है ना जो वैल्यू है, अभी तो हमने पच्चीस पॉइंट माइनस करे थे, सपोज मानो कि चौबीस हजार दो सौ की Call जो थी वो चली बीस रुपए की रही हो और आप पच्चीस पॉइंट माइनस करोगे, ऐसे आपको ऑर्डर भी रिजेक्ट नहीं दिखेगा क्योंकि बीस रुपए में से पच्चीस माइनस थोड़ी होंगे। आप बीस रुपए में उन्नीस माइनस कर सकते हो, उन्नीस से कम माइनस कर सकते, बीस से कम माइनस कर सकते हो, बीस से ज्यादा माइनस थोड़ी कर सकते हो। इस चीज का आपको ध्यान रखना है। I hope आपको पता चल रहा होगा। अभी मैंने आपको ये दिखाया दो सौ माइनस, अब मैं दो सौ प्लस करना चाहता हूं भाई, जो भी स्ट्राइक प्राइस है उससे दो सौ रुपए प्लस की स्ट्राइक प्राइस मेरी उठाई जाए। ये पूरा आपको इंडिया के अंदर, पूरे इंडिया के अंदर ये कॉन्सेप्ट आपको कहीं नहीं मिलेगा जो कॉन्सेप्ट हमने बना रखा Auto-Strike Price का। इसे मैं कैंसिल करता हूं और मैं इधर जाता हूँ और फिर से मैं इसी अलर्ट्स के अंदर मैं कोड को मॉडिफाई कर देता हूँ। सेंटेक्स कहते हैं इसे हमारी लैंग्वेज में, इसे मॉडिफाई करा और इसे सेव करा। तो अभी हमने प्लस करा था, अब क्या होगा, ये ऑटोमेटिक दो सौ रुपए ऊपर, अभी इसका स्ट्राइक प्राइस आया चार सौ और इनने क्या छह सौ पे बिड लगा दी। जितनी देर में मैं टैब इधर से उधर कर रहा हूँ उतनी देर में ऑर्डर लग जा रहा है। वैसे ये डिपेंड टू सर्वर करता है, अगर ऑर्डर टाइम देखोगे तो उन्नीस सेकंड पे लगा है, 44 मिनट 19 सेकंड, और जो अलर्ट्स आया है वो आया है 44 70 सेकंड, मतलब दो सेकंड के अंदर आपका ऑर्डर लग गया। कई बार सर्वर बिजी होता है, मेरा सर्वर की बात नहीं कर रहा मैं, आपके ब्रोकर के सर्वर की बात कर रहा हूँ, तो ऑर्डर टाइम में ज्यादा टाइम भी लग सकता है, तीन सेकंड चार सेकंड। वैसे जो zerodha है काफी फास्ट ऑर्डर लगाता है। I hope आपको पता चल गया होगा। ये वीडियो खाली मैंने लिमिट ऑर्डर और रेगुलर ऑर्डर के अंदर बनाई थी, रेगुलर ऑर्डर के अंदर बनाई थी, लिमिट ऑर्डर मार्केट ऑर्डर। आगे चल के मैं कवर ऑर्डर और ब्रैकेट ऑर्डर पे भी वीडियो बना दूंगा। I think अभी अलाउ नहीं करता, तो आगे चल के मैं बना दूंगा। सेम कॉन्सेप्ट है, थोड़ा सा चीजें अलग है, दिखाने की कोशिश करूंगा। और वीडियो बन गई है उन्नीस मिनट की, इसीलिए मैं इस तरह की वीडियो नहीं बनाता क्योंकि बीस बाईस मिनट की वीडियो बन जाती है, लोग देखेंगे नहीं, थोड़ा सा देखते हैं फिर मेरे को पकाने आ जाते हैं ये कैसे होगा वो कैसे होगा। प्लीज़ पहले आप सेल्फ से करके देखें, अगर फिर आपको समझ नहीं आ रहा तो हमने क्या कर रखा है, अगर आप हमारे इस पे जाओगे, वेबसाइट पे जाओगे तो आप यहाँ पर चैटिंग बॉक्स है, यहाँ पर आपको Telegram Group का लिंक मिल जाएगा, इस पे क्लिक करते ग्रुप में पहुंच जाओगे। चैट करना चाहते हो यहाँ पहुंच जाओगे, पर्सनल WhatsApp करना चाहते हो इस पे से कर सकते हो और आप मैसेज में अपना रिप्लाई ले सकते हो। Thank you for watching this video and bye.